की। आज दिनांक है 22 जुलाई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, शुक्ल पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की चतुर्थी है और आज का वार है शनिवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र दोपहर बाद चार बज के उनसठ मिनट तक है, आगे उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा। योग वरियान है दोपहर एक बज के चौबीस मिनट तक, आगे परिग योग है। योग की दृष्टि से आज का दिन मिले जुले प्रभाव वाला है। करण विष्टि है सुबह नौ बज के अट्ठाईस मिनट तक, आगे भवकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के छत्तीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के अट्ठारह मिनट का है। आज का राहु काल सुबह नौ से साढ़े दस बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं होता है और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजित मुहूर्त आज ग्यारह बज के उनसठ मिनट से दोपहर बारह बज के चौवन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे। हालांकि ये चारों दुष्ट मुहूर्त सुबह बहुत जल्दी निकल जाएंगे। ये है सुबह पांच बज के छत्तीस मिनट, छह बज के इकतीस मिनट, छह बज के इकतालीस मिनट और सात बज के छब्बीस मिनट। रोजाना इनका ध्यान रखें और सूझबूझ से इन्हें टाल दीजिए। आज का दिशा शूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पूर्व दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो परिहार करके निकले। इसका परिहार बहुत सरल है, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा या उड़द के दाने खाने हैं, पूर्व दिशा की ओर मुख करना है और पांच कदम पीछे चलना है। और इस प्रक्रिया के दौरान अपने इष्ट और भगवान श्री राम का ध्यान करें, उन्हें अपने हृदय में माने और उनसे प्रार्थना करके इस दिशा की यात्रा शुरू करें। ऐसा करेंगे तो दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के तीस मिनट से सुबह नौ बजे तक, फिर दोपहर बारह बज के तीस मिनट से शाम पांच बज के तीस मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ योग कारक है। कुछ अच्छे एफर्ट्स करें तो इन्हीं समय में करें ताकि जो भी रिजल्ट आए वो बहुत ज्यादा अच्छा आए। आज की चंद्र राशि दर्शकों सिंह है, दिन में ग्यारह बज के बयालीस मिनट तक, आगे कन्या राशि आ जाएगी, जिससे आज का ये जो दिन है सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों की। तो मेष राशि वाले आज कोई बड़ा काम करे तो किसी की सलाह अवश्य लें, जल्दबाजी से बचें। वृष राशि वाले देखेंगे कि समझदारी और बातचीत से भी बहुत से विवाद सुलझाए जा सकते हैं। वहीं मिथुन राशि वाले सोच समझकर व्यवस्थित होकर किसी काम को करें और ध्यान रखें कि किसी पर बहुत ज्यादा विश्वास नहीं करना है। कर्क राशि वाले अपने प्रोजेक्ट में, अपने लक्ष्य में जुटे रहें, निन्यानवे पर जाकर काम अधूरा ना छोड़ें तो कुछ ना कुछ उपलब्धि आपको मिलने वाली है। ऐसे ही सिंह राशि वाले आज बहुत अच्छे से अपने सारे काम मैनेज करते हुए दिखेंगे और सफल होते हुए दिखेंगे। कन्या राशि वाले किसी संभावित नुकसान से बच निकलेंगे। वहीं तुला राशि वाले इन्वेस्टमेंट के समय बहुत ही सूझबूझ से काम लें, ब्लाइंड होकर किसी पर विश्वास ना करें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। वहीं वृश्चिक राशि वाले प्रमोशन और इंक्रीमेंट की आशा रख सकते हैं और धनु राशि वाले अचानक किसी बड़े लाभ से होंगे प्रसन्न।
वहीं मकर राशि वाले स्वास्थ्य लाभ करते हुए नजर आएंगे, कोई छोटी मोटी समस्या चल रही थी उससे बाहर आएंगे। कुंभ राशि वाले ध्यान रखें कि आपको एलर्जी से स्वास्थ्य संबंधित समस्या ना हो जाए, यानी गले संबंधित, फेफड़ों संबंधित कोई रोग ना हो जाए। और मीन राशि वाले अपने बिजनेस पार्टनर से चल रहे विवाद सुलझा लेंगे आज। दर्शकों, अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो हमारी आपकी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, बहुत बार आप सोचते होंगे कि इतने उपाय, रत्न, अनुष्ठान, ये सब वगैरह ना करके क्या हम अपने ग्रह योगों को ठीक कर सकते हैं, यानी हम खुद भी कुछ ऐसा करें कि हमारे ग्रह गोचर ठीक हो, और क्या ऐसा कोई माध्यम है जिससे हम प्रारब्ध भोग को सरलता से, सुगमता से भोग कर अपने आने वाले जीवन का जो आगे का मार्ग है इसको सहज कर सकें। तो इसका उत्तर शास्त्रों में कुछ इस प्रकार से मिलता है कि धर्मेण हन्यते व्याधि, धर्मेण हन्यते ग्रहा, धर्मेण हन्यते शत्रून यतो धर्मस्ततो जय। इसका अर्थ यह है कि धर्म ही व्याधि नाशक है, धर्म ही ग्रह पीड़ा से मुक्ति दिला सकता है, धर्म ही शत्रुओं को पराजित करने वाला सर्वोत्तम अस्त्र है, और वास्तव में जहां धर्म है वहां सदैव जय है। यानी आप धर्म आचरण से व्याधि, ग्रह पीड़ा, शत्रु और समस्त प्रकार की समस्याओं का अपने आप स्वयं नाश कर सकते हैं। अब धर्म आचरण का अर्थ ज्योतिष की भाषा में यह हुआ कि जैसे आप मंदिर में श्रमदान करें, इससे लग्न मजबूत होता है, यानी प्रथम भाव जन्म पत्रिका का मजबूत होता है। योग प्राणायाम, वृक्षारोपण, धार्मिक ग्रंथों का स्वाध्याय, किसी जरूरतमंद की शिक्षा में सहायक बनना, इससे पंचम भाव प्रबल होता है। मंदिर, तीर्थ, इन सब की परिक्रमा करना, माता पिता गुरु के चरणों की सेवा, गो सेवा, नियम से जप तप हवन कीर्तन करना, इनसे आपका नाइन्थ हाउस यानी भाग्य भाव प्रबल होता है। और भोजन दान की आदत बना लें तो सारे के सारे आपके जो भाव है, सारे ग्रह वो ठीक रहते हैं। तो ये वो सरल सहज कर्म है जो धर्मचर्या के प्रभाव से आपके प्रारब्ध को बदल देने की पूरी तरीके से क्षमता रखते हैं। तो आज के ज्ञान चर्चा की सार ये है कि हम अपने जीवन में अपनी धर्मचर्या पर दृढ़ रहें तो सब कुछ अपने आप सब कुछ संभव होता जाता है, सारी समस्याएं दूर हो जाती है, ग्रह गोचर अपने आप ठीक हो जाते हैं। तो दर्शकों, अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सारी समस्याओं के सरल समाधान कर देंगे, जिन्हें करके आप अड़चनों को, व्यवधान को और असफलता को जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, स्पीड से, कॉन्फिडेंस से पॉजिटिवली अग्रसर होंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आप सभी लोग आज भगवान शिव जी के मंदिर में कीकर, यानी कि शमी के पत्ते शिवजी पर, शिवलिंग पर अर्पित करें। फिर शाम को साढ़े आठ बजे छह दीपक शिवालय में प्रज्वलित करें। पांच दीपक शिव परिवार के नाम से होंगे और एक दीपक कुबेर महाराज जी के नाम से वहां पे प्रज्वलित करना है। इसके साथ साथ यदि आज शाम को आप निर्धन व्यक्तियों में इमरती यानी कंगन भी कहते हैं इस मिठाई को, तो इमरती और कचौरी वितरित करेंगे तो आने वाला जो वर्ष है, आने वाला समय आपके लिए बहुत ही सुंदर रहेगा, उत्तम रहेगा, ईश्वरीय अनुकंपा के साथ बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे ही दर्शकों, बहुत बार यूं होता है कि हम पर बुरी नजर लग जाती है, दृष्टि दोष जिसे कहते हैं, या फिर किसी प्रकार के टोटके या विचार का असर हम पे होने लगता है, या किसी के ईर्ष्या के चलते हम पर बहुत ही ज़्यादा नकारात्मकता हावी होने लगती है, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी हमारे इर्द गिर्द बन जाती है। ऐसी स्थिति अगर आपके साथ भी बन रही है तो ऐसे में आज आप एक छोटा सा उपाय करें और इस समस्या से बाहर आएं। करना यह है कि आपको रात्रि नौ बज के बीस मिनट के बाद में एक हवन कुंड में अग्नि प्रज्वलित करनी है। इसके लिए आम या फिर पीपल की लकड़ी या दोनों की लकड़ियों का प्रयोग करें। फिर उस जलती हुई अग्नि में सात नमक के कंकड़ डालने हैं। साबुत नमक की जो डली होती है, जिस कंकर कहेंगे, वो डालने हैं सात। मुख आपका दक्षिण दिशा की ओर रहेगा और इस दौरान जो मंत्र होगा वो ये मंत्र आपको हर टुकड़े पे 27 बार बोलना है और फिर वो टुकड़ा अग्नि में डालना है। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम नमो माँ कामाख्या वासिनी वन दुर्गे नमो नमे शत्रु शक्ति तत्क्षण पलायनम कुरु कुरु स्वाहा। मंत्र फिर से समझते हैं। ओम नमो माँ कामाख्या वासिनी वन दुर्गे नमो नमे शत्रु शक्ति तत्क्षण पलायनम कुरु कुरु स्वाहा। इस उपाय को आप सात दिन लगातार करें। फिर आठवें दिन आप भगवान गणेश जी, भगवान शिव जी, माता पार्वती और माँ कामाख्या के निमित्त मंदिर जाएं, शिवालय जाएं और वहां पर सफेद मिठाई का प्रसाद और लाल पुष्प यानी रक्त पुष्पों की माला वहां पे अर्पित करें। बहुत ही जल्दी आप सारी समस्याओं से बाहर आ जाएंगे। ऐसे ही दर्शकों, नौकरी में सफलता के लिए या किसी भी प्रतियोगिता में आगे रहने के लिए आज से आप एक पूजा शुरू कर सकते हैं, जिसे कुछ शनिवार लगातार करने पर आपको बहुत बड़ा लाभ हो सकता है। इसे लगातार आज से लगातार भी कर सकते हैं या फिर शनिवार की शनिवार कर सकते हैं। इसके लिए आज स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। 108 मनकों वाली स्फटिक की माला लेकर नौकरी या रोजगार प्राप्ति के लिए इस मंत्र का आप जप शुरू करें। ये आप आज से भी कर सकते हैं और कल यानी रविवार से भी शुरू करके या तो इसे इकतीस दिन लगातार करें, 108 बार जप, या प्रत्येक शनिवार करते रहें तो नौकरी प्राप्ति निश्चित रूप से होती है। मंत्र ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है। ओम ह्रीं वागवादिनी भगवती मम कार्य सिद्धिम कुरु कुरु फट स्वाहा। ओम ह्रीं वागवादिनी भगवती मम कार्य सिद्धिम कुरु कुरु फट स्वाहा। आप इसे करके देखिए, निश्चित रूप से आपको लाभ होगा, रोजगार की समस्या का अंत हो जाएगा, आपको अच्छी से अच्छी जॉब मिल जाएगी।
तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं का अंत करेंगे, मनोकामनाएं पूरी करेंगे। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक राजेंद्र गौड़ जी की कोटा से। 16 फरवरी 1981 का इनका जन्म है, शाम चार बज के सत्तावन मिनट कोटा। प्रश्न किया है, मानसिक तनाव का उपाय बताएं। देखिए राजेंद्र जी, आपकी जन्म पत्रिका के लग्न भाव में चंद्रमा और राहु का ग्रहण दोष है और ये बहुत ही प्रबल दोष है जो मानसिक अस्थिरता और भावनात्मक निर्बलता उत्पन्न करता है। इसके अलावा पंचमेश मंगल भी आपके अस्त होने से आपकी निर्णय क्षमता, विवेक और आपका साहस और आपकी बुद्धि एकदम कम हो जाती है। आप शीघ्रतम इस राहु चंद्र दोष की शांति करवाइए, गले में एक अच्छा सा मोती पहनिए और साथ ही मंगल ग्रह के जाप करवा लीजिए। और आप खुद भी हनुमान जी का पूजन शुरू कीजिए, हनुमान चालीसा, बजरंग बाण, जो भी आप करना चाहें। आपका समय भी पिछले आठ वर्ष से बहुत ही खराब चल रहा था, तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है कि आपको इतना ज़्यादा अवसाद रहा है, लेकिन समय बदल चुका है। आप ये सब उपाय कीजिए और अपनी मजबूती से जीवन में आगे बढ़िए। आज की दूसरी पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक गिरिराज सिंह जी की अलवर से। तेरह नवंबर 1975 का इनका जन्म है, सुबह ग्यारह बज के बावन मिनट अलवर। प्रश्न है, बहुत ज्यादा परेशान चल रहे हैं, समय कब बदलेगा, उपाय बताएं। देखिए गिरिराज जी, आपके जन्म पत्रिका में पंचमेश शुक्र और भाग्येश बुध दोनों पीड़ित है, निर्बल है और दशम भाव में सूर्य राहु ग्रहण दोष है, जिससे आपको ना भाग्य का साथ मिला, ना आपके निर्णय सही रहे, ना आपको कभी सही रास्ता मिला आगे बढ़ने का। वर्तमान में केतु की महादशा ने आपको एकदम गाफिल सा कर दिया है। तो सबसे पहले आप गणेश शतनाम के 27 पाठ नित्य करना शुरू करें, गोसेवा करें और केतु सूर्य राहु की शांति, ग्रहण दोष की शांति करवाएं। शुक्र बुध के साथ साथ गुना जाप करवा लीजिए, तो आने वाले कुछ महीनों में आपकी स्थिति वापस से अनुकूल हो जाएगी। तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा सत्संग हमने किया इसे अपने जीवन में उतारेंगे, जीवन को धीरे धीरे शिवमय, सत्यमय और आनंदमय बनाएंगे। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जो भी उपाय हमने आपको बताए वो आप करें तो आपके कष्टों का निवारण हो और आपकी मनोकामना पूर्ति अवश्य हो। साथ ही साथ एक निवेदन है कि इस श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में करते रहें। प्रकृति जो हमारे सामने है ये साक्षात भगवती है, तो इनकी सेवा अवश्य कीजिए। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।